Hello my dear students, chapter 4 introduction to problem solving. पिछले वीडियो में हमने बात किया था कि Problem Solving होता क्या है और हम करते कैसे हैं, Problem Solving को कैसे करेंगे और इसके बेसिक स्टेप्स क्या हैं। यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हमें यहाँ पे आइडेंटिफाई करना होता है प्रॉब्लम को, फिर algorithm हम डेवलप करते हैं उसके लिए, और एट लास्ट हम आइडेंटिफाइड प्रॉब्लम को फाइनली इम्प्लीमेंट कर लेते हैं और एक प्रॉपर सॉफ्टवेयर हम डेवलप करते हैं इसके लिए। ठीक है, और हमने आपसे ये भी बताया था कि इसके क्या इंपॉर्टेंस हैं, स्टेप्स फॉर Problem Solving क्या होते हैं। तो ये चार स्टेप्स होते हैं जो हमें फाइनलाइज करने होते हैं: analyse the problem, developing algorithm, coding and testing. Today we are going to discuss about the what is the meaning of the analyzing the problem. आज हम एनालाइजिंग द प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे कि problem analyzing का क्या मतलब होता है, what do you mean by the problem analyzing. देखिए, एनालाइज का मतलब होता है स्टडी करना। अगर आपने किसी प्रॉब्लम को प्रॉपर तरीके से स्टडी नहीं किया, अगर आप स्टडी नहीं करते हो तो आपको समझ में नहीं आएगा कि उसका सॉल्यूशन होना क्या चाहिए। तो कहता है कि if you want to find out the solution of a particular problem, it is better to you understand that problem clearly. तो that is the necessary part. अगर नहीं समझ में आएगा तो how you can solve the problem, how you can do the program, how can how you write the program, how you develop the algorithm, तो आप ये काम नहीं कर सकते हो। तो that's why it is required to read and analyse the problem statement carefully in order to list the principles components. मतलब जो उसके बेसिक कंपोनेंट्स हैं उसको आइडेंटिफाई करना, प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करना, डिसाइड करना कि कोर फंक्शनलिटीज क्या होती हैं, क्या काम करने हैं और उसका सॉल्यूशंस क्या होना चाहिए। प्रॉब्लम को एनालाइज करने के बाद ही आप इस प्रोसेस पे, इस बात पे आप, आप आते हैं, आप इस चीज को डिसाइड कर सकते हैं कि क्या इनपुट्स देंगे और हमें क्या आउटपुट्स मिलेगा, हमें आउटपुट क्या मिलेगा, क्या वो एक्सेप्ट करना चाहता है, उस प्रोग्राम को क्या देना है और क्या आउटपुट हमें मिलना चाहिए। तो this thing you can only understand after analysing the problem. So that's why analyzing, analyzing the problem is very important. Next आता है डेवलपिंग एन algorithm. अब ये algorithm का मतलब क्या है? तो algorithm is a set of exact steps which when followed solve the problem और accomplish the required task. किसी काम को करने के लिए जो सर्टेन सेट ऑफ स्टेप्स आप फॉलो करते हो, जो आप स्टेप्स लेते हो, उस स्टेप्स को ही हम algorithm कहते हैं। उस स्टेप्स को क्या कहते हैं? दैट इज कॉल्ड algorithm. उसे ही algorithm कहा जाता है। एग्जाम्पल्स के तौर पे देखिए, समझिए इस चीज को कि अगर मान लीजिए कि you have to make a tea, आपको एक चाय, आपको चाय बनानी है अगर सपोज करते हैं, तो अगर आपको चाय बनाना है तो आप क्या करोगे?
What is the basic steps for the making of tea? अगर सिंपल भाषा में समझे तो सबसे पहले कि आपको क्या क्या चीजों, किन किन चीजों की रिक्वायरमेंट है। First you have to find out the requirement. Tea बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, तो आपको एक रिक्वायरमेंट एनालिसिस करना होगा। आपको लेना होगा पानी, आपको चाहिए दूध, आपको जरूरत होगी शक्कर की यानी कि चीनी, आपको जरूरत होगी चाय पत्ती की। ठीक है, ये बेसिक चीज है, ये एक सबसे मिनिमम नीड है अगर आप बहुत एडवांस किस्म के चाय नहीं बनाना चाहते हैं तो। अब इन सभी चीजों के बाद मतलब आपको वाटर की रिक्वायरमेंट थी, आपको मिल्क की रिक्वायरमेंट थी, आपको शुगर की रिक्वायरमेंट थी, और आपको आ, मिल्क हो गया, वाटर हो गया, शुगर हो गया एंड टी लीफ की रिक्वायरमेंट थी। ठीक है, लीफ की रिक्वायरमेंट थी। अब इसके बाद बात करते हैं, ये तो इनपुट हो गया कि इससे आपका चाय तैयार होगा, लेकिन चाय तैयार करोगे किस चीज में, तो आपको एक कंटेनर भी चाहिए, आप एक यूटेंसिल की भी जरूरत होगी आपको। अब है कि चाय तैयार होगा किसके ऊपर, तो उसके लिए आपको गैस भी चाहिए, स्टोव भी चाहिए, गैस स्टोव की भी रिक्वायरमेंट होगी, और साथ ही साथ आपके पास टाइम चाहिए। तो ये तो आपका इनपुट हो गया। अब आपने एग्जैक्ट इनपुट को आइडेंटिफाई किया। आफ्टर दिस आपको क्या करना है, प्रोसेसिंग करना है। प्रोसेसिंग क्या होगा, तो सबसे पहले क्या करोगे, लाइटनिंग ऑफ गैस स्टोव होगा, उसको बर्नर को लाइट कर जलाएंगे हम, ऑन करेंगे, गैस ऑन करेंगे। गैस ऑन करने के बाद उसके ऊपर हम क्या करेंगे, अपने बर्तन को रखेंगे। बर्तन को गर्म, हल्के से गर्म होने के बाद इसमें हम क्या करेंगे, वाटर पोर करेंगे, इसके अंदर हमें वाटर डालना होगा। फिर आप क्या करोगे, आपके बनाने का तरीका अलग हो सकता है, आप हो सकता है इसमें शुगर मिला दो, इसमें शुगर मिक्स कर दो। फिर क्या करोगे आप, इसके अंदर में मिल्क डालोगे, फिर इसको थोड़ी देर के लिए बॉयल होने दोगे। बॉयल होने के बाद आप क्या करोगे, वाटर डाल दिया, शुगर डाल दिया, मिल्क डाल दिया, क्या डालोगे, टी लीफ डालोगे। कई लोग क्या करते हैं, वाटर के साथ ही टी लीफ को मिक्स कर देते हैं, फिर वो चीनी भी डाल देते हैं और इनको अच्छे से बॉयल होने देते हैं, फिर वाटर, अ, मिल्क को मिक्स करते हैं, फिर इसको बॉयल होने देते हैं। और इन सब के साथ हमें एक चीज़ की और भी जरूरत होगी। अब चाय पियोगे किस चीज़ में भैया, तो चाय तो पियोगे कप के अंदर, तो आपको कप की रिक्वायरमेंट होगी। अब आप कप के अंदर चाय डालोगे इस बर्तन से तो इसमें तो चाय पत्ती भी आ जाएगी, तो हमें फिल्टर की भी जरूरत होगी, हमें एक फिल्टर भी चाहिए जहां से हम चाय को फिल्टर करेंगे। ठीक है, तो फिल्ट्रेशन की भी जरूरत होगी। तो फर्दर प्रोसेस क्या होगा, चाय तैयार हो गई तो फिर आप कप लोगे, कप के अंदर में फिर फिल्टर को डालोगे, फिल्टर के ऊपर चाय को डालोगे, चाय फिल्टर से फिल्टर होकर अंदर चली जाएगी, और फिर फाइनली आप उस चाय को क्या करोगे, सर्व कर जाओगे, यानी कि आप उसको दे दोगे, जिसको भी दोगे वो खुश हो जाएगा आपके इस चाय को देख के। तो this is the process of algorithm, मतलब ये एक चाय बनाने का प्रोसेस है। तो इसी चीज को, इसी चीज को जब हम प्रॉपर स्टेप्स में कन्वर्ट करते हैं कि किसी भी सॉल्यूशंस को फाइंड आउट करने के लिए, किसी भी प्रोग्राम को लिखने के लिए, उससे पहले सबसे पहले जरूरत होती है कि उसको एक नेचुरल लैंग्वेज में यानी कि algorithm में कन्वर्ट किया जाए। मतलब आप डायरेक्ट coding नहीं कर सकते, you are not able to do the coding. तो आप क्या करोगे, you are developing an algorithm. We can imagine algorithm like a very well written recipe, like a dish which clearly define everything. तो हम algorithm को कुछ इस तरीके से देखते हैं। ठीक है, तो नाउ यू अंडरस्टैंड कि how we can make the algorithm. तो we start with a tentative solution plan. Normally algorithm के लिए क्या करते हैं, एक टेंटेटिव मतलब coding करने से पहले हम टेंटेटिव सॉल्यूशन के बारे में सोचते हैं, algorithm के बारे में सोचते हैं अपनी भाषा में कि हमें ये काम करने हैं, हमें ये स्टेप्स फॉलो करने हैं, हमें ये स्टेप्स फॉलो करने हैं, हमें ये स्टेप्स फॉलो करने हैं, और फाइनली आपके पास एक algorithm आ जाता है, उस सेट ऑफ स्टेप्स को कंबाइन कर दिया जाए तो। फर्दर क्या करते हैं, फर्दर हम बात करते हैं coding की। अब इसके बाद हमें coding करने की रिक्वायरमेंट होती है। आपने algorithm डिजाइन कर लिया, now this is the time to convert your algorithm into the form, into the code. अब क्योंकि आपने algorithm, अब आपका कंप्यूटर आपके algorithm को नहीं समझेगा, तो आपको क्या करना होगा, उस algorithm को कंप्यूटर अंडरस्टैंडिंग लैंग्वेज में, that is the programming languages के अंदर के थ्रू आपको उसमें कन्वर्ट करना होगा। आपको एक certain language C, C plus plus, Java, Python जैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज करके आपको क्या करना होगा, इस, ए, आपके algorithm के बेस पे उस algorithm के रेस्पेक्टिव इंस्ट्रक्शंस को लिखना पड़ेगा। मान लीजिए आपको कोई वैल्यू इनपुट कराना है तो आपने इनपुट स्टेटमेंट्स लिखा, फर्दर आपको प्रोसेस करना है तो आपने प्रोसेसिंग स्टेटमेंट लिखा, एट लास्ट आपको आउटपुट देना है तो आपने प्रिंट स्टेटमेंट लिखा। तो इस तरह के कुछ सेटअप स्टेटमेंट्स आपको लिखने होंगे और उस बेस पे आपका जब आप उस सेटअप स्टेटमेंट्स को प्रॉपर तरीके से लिख दोगे, मान लो उस algorithm को फाइनली कन्वर्ट कर दोगे किसी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज में, लैंग्वेज के इंस्ट्रक्शन में, C, C plus plus, Java, Python के किसी भी, तो ये आपका क्या बन जाएगा, प्रोग्राम बन जाएगा। और फर्दर इस प्रोग्राम को आपका कंप्यूटर अंडरस्टैंड करेगा, कंप्यूटर इसको कंपाइल करेगा, कंपाइल करके कन्वर्ट करेगा मशीन की भाषा में, फिर कंप्यूटर उसको समझेगा और अकॉर्डिंगली बिहेवियर स्टार्ट कर देगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, आपका coding का पार्ट कंप्लीट हो गया, आपने coding भी कर ली। अब आप coding करने के बाद, coding करने के बाद coding को क्या करना होता है, coding को टेस्ट करना होता है। Testing is the very essential part, testing and debugging. What is the meaning of the testing? Testing का मतलब क्या है, क्या कहना चाहते हैं? टेस्टिंग का मतलब होता है कि आपने कोई प्रोग्राम क्रिएट किया तो you require to be check the program ना, आप उसको चेक करोगे, आप उसको सर्टेन वैल्यू प्रोवाइड करोगे, कुछ पैरामीटर्स दोगे और देखोगे कि is it on the basis of given this input, हमने जो इनपुट दिया, हमने जो ये इनपुट प्रोवाइड किया, इस इनपुट के बेस पे क्या हमें एक सर्टेन आउटपुट मिल रहा है, क्या एक यूजर की रिक्वायरमेंट्स को ये फुलफिल कर रहा है दिस आउटपुट, और ये आउटपुट क्या एक्सपेक्टेड टाइम बिहेव टाइम फ्रेम के अंदर दे रहा है हमें या नहीं दे रहा है। तो इन चीजों को हमें चेकआउट करना होगा। इस चेकआउट प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, दिस इज कॉल्ड टेस्टिंग। हम कुछ टेस्ट कैसे जनरेट करते हैं, हम कुछ करेक्ट और इनकरेक्ट वैल्यू इनपुट करते हैं सिस्टम को, सिस्टम उसको प्रोसेस करके हमें एक सर्टेन आउटपुट प्रोवाइड करता है और हम चेक करते हैं कि क्या करेक्ट इनपुट के बेस पे can we get the correct output और नॉट, और इनकरेक्ट इनपुट जब हमने किया तो हमें कैसा आउटपुट मिलता है। हो सकता है कई तरह के सिंटैक्स एरर मिल जाए, किसी तरह के लॉजिकल एरर्स आपको देखने को मिल जाए। अब ये जो एरर आपको मिला यहाँ पे, आपको, आपने जो प्रॉब्लम यहाँ पे नोटिस किया, वो सिंटैक्स एरर और लॉजिकल एरर, जो भी एरर आपने नोटिस किया होगा, इन सभी एरर को आपको फर्दर क्या करना होगा, रिमूव करना होगा सिस्टम के अंदर से, ठीक है, आपको हटाना होगा उस सिस्टम के अंदर से। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, जो एरर्स होते हैं, जो डिफेक्ट्स हमें प्रोग्राम में मिलता है टेस्टिंग फेज के अंदर में, उसे हटाने के प्रोसेस को debugging कहते हैं। क्यों? Because this error and problems are known as the bug. तो बग को रिमूव करने का जो प्रोसेस होता है, बग को रिमूव करने का जो प्रोसेस है, उसी को हम डिबग कहते हैं और दिस इज कॉल्ड debugging. एक चीज और बता देता हूं, जब हम टेस्टिंग की बात करते हैं तो normally we are doing the several types of the testing. Unit testing होता है, कंपोनेंट टेस्टिंग, इंटीग्रेशन टेस्टिंग होता है, सिस्टम टेस्टिंग होते हैं, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग होते हैं, कई सारे के टाइप्स के टेस्टिंग सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर किया जा रहा होता है उसके टेक्निकल्स और बिजनेस रिक्वायरमेंट्स को वेरीफाई करने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, अपने सॉफ्टवेयर को टेस्ट करोगे और आपका सॉफ्टवेयर अगर प्रॉपर तरीके से टेस्टेड है, उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, तो आपको उस सॉफ्टवेयर को इंप्लीमेंट कर देना है, उसको कस्टमर को दे देना है। एंड इन फ्यूचर आपको सॉफ्टवेयर में टाइम टू टाइम आपको यहाँ पे maintenance की भी जरूरत पड़ती है, आपको उसके अंदर में कई तरह के चेंजेस करने पड़ते हैं। और during the usage of the software possible है कि your user is facing several problems, तो उस प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट भी करना पड़ता है। तो ये हमारा maintenance का फेज हो जाता है, ठीक है। तो this is about the steps for solving problem. Okay, तो नाउ यू अंडरस्टैंड कि हमारे पास पर्टिकुलर स्टेप्स क्या है, एनालाइज का क्या मतलब हो गया, coding का क्या मतलब हो, algorithm का क्या मतलब हो गया, coding का क्या मतलब हो गया, टेस्टिंग एंड maintenance का क्या मतलब हो गया। तो now you understand this. Now we are going to talk about the algorithm कि what is the meaning of the algorithm. मैंने अभी आपको बताया कि algorithm क्या होता है। Algorithm एक एग्जैक्ट सेट ऑफ स्टेप्स होते हैं किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने का। अगर आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हो तो उसको सॉल्व करने के लिए you have to take a certain steps. तो जो आपने सर्टेन स्टेप्स लिया है उस स्टेप्स को हम क्या कहते हैं, उसको हम algorithm कहते हैं, ठीक है। तो अब है कि algorithm बनाते कैसे हैं। जैसे कि आप देख सकते हो there are several activities you are doing in your daily life. आप स्कूल जाने के लिए तैयार होते हैं, आप ब्रेकफास्ट बनाते हैं, आप साइकिल चलाते हैं, आप टाई पहनते हैं, आप पजल सॉल्व करते हैं। तो there are so many activities. अब देखिए, अगर इस राइडिंग ऑफ बाइसाइकिल करना है तो आप क्या करोगे, बाइसाइकिल को स्टैंड से हटाओगे, सीट पे बैठोगे, पैडलिंग करोगे, ब्रेक लगाओगे जहां जरूरत होगी, डेस्टिनेशन पहुंच के रुक जाओगे। तो this is like common steps we have to follow for the riding a bicycle. In the same way अगर आप देखिए कि मान लीजिए आपको जीसीडी ऑफ टू नंबर्स निकालने हैं, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवीजन निकालने हैं, आपको एलसीएम कैलकुलेट करना है, तो आप क्या करते हो, GCD is the largest number divides both the given number. मतलब किसी जीसीडी निकालने के लिए आप क्या करोगे, छोटे वैल्यू को, मतलब 45 और 54 का जीसीडी निकालना है, इन सब का क्या करते हैं, हमने फैक्टर निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, लार्जेस्ट कॉमन नंबर पता करेंगे जो दोनों के लिए लार्जेस्ट कॉमन नंबर है।
स्मॉलेस्ट हो गया, इसमें लार्जेस्ट हमें कॉमन नंबर पता करना है, ये नहीं है, ये नहीं है, 45 27 नहीं है, 18 15 भी नहीं है, ये तो क्या मिला हमें पास 9 मिला। तो 9 is the largest common number. अब ये 9 क्या होगा हमारा जीसीडी होगा। तो इस तरह से हमने क्या किया, एक सर्टेन स्टेप्स को फॉलो किया और हमने समझने की कोशिश की कि how we can find out the solution of this particular problem, and this is called algorithm. तो algorithm के बारे में हमेशा ध्यान रखिएगा, it is a finite sequence of the steps. ये हमेशा फाइनाइट सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स होता है किसी डिजायर्ड आउटपुट को लेने के लिए, and that is called algorithm. It will lead to the desired result in a finite amount of time. एक सर्टेन टाइम में ये आपको आउटपुट दे देगा। It's has a definite beginning, it has a definite end and it's consist the finite number of steps. तो ध्यान रखिएगा कि algorithm के फीचर्स होते हैं ये कि algorithm के अंदर में, अ, अगर आप algorithm को देखेंगे तो उसके अंदर में आपको क्या मिलेगा, एक प्रॉपर बिगनिंग होगा उसका, एक प्रॉपर एंड होगा और कुछ set of instruction, set of steps होंगे जो फाइनाइट्स होंगे, फिक्स होंगे, इनफाइनाइट नहीं होंगे। एक चीज के बारे में जानिए कि algorithm जो वर्ड है इसको कहाँ से लाया गया। तो ये कहा जाता है कि trace to a Persian astronomer the mathematician Abu Abdullah Muhammad Ibn Musa al Khwarizmi, Khwarizmi के नाम से 850 एडी के टाइम में ये होते थे। तो ये लैटिन ट्रांसलेशन में अल ख्वारिज्मी को algorithm के नाम से जाना जाता है, एल्गोरिथमी के नाम से जाना गया इनको, ठीक है। तो इन्हीं के नाम पे algorithm का नाम जनरेट हुआ, फर्स्ट टाइम ये वर्ड यहीं पे कॉइन किया गया। अब है कि now the question is that कि why we need algorithm. मैंने अभी आपको बताया कि किसी भी प्रोग्रामर के लिए, चाहे वो कितना भी बड़ा बिगर प्रोग्रामर क्यों नहीं हो, चाहे आप कितने ही एक्सपर्ट प्रोग्रामर क्यों नहीं हो, every programmer need to write certain steps before going to write the code. Computer पे डायरेक्ट coding करने से पहले हमें उस प्रोग्राम को, उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं, उस स्टेप्स को हम प्रॉपर अपने लैंग्वेज में लिखने की कोशिश करते हैं। हम एक रोड मैप तैयार करते हैं। सपोज कीजिए कि आज के डेट में आपको कहीं घूमने जाना है, तो आप क्या करते हो, आप गूगल करते हो, आप गूगल पे जाके सर्च करते हो, आप उसके मैप्स को चेक करते हो, आप उसके नियर बाय लोकेशंस को चेक करते हो, आप उसके वेदर को चेक करते हो, and further you will decide कि आप अपनी कार से जाओगे या आप अपनी कार के बजाय कि या आप क्या करोगे, आप ट्रेन से जाओगे, आप किस चीज से जाओगे, आप इसके बारे में सोचना शुरू कर देते हो। तो this is what, this is up certain steps, मतलब एक रोड मैप एक तैयार किया, एक रास्ता आपने डिसाइड किया कि how you are going to follow this steps और कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करोगे। कहता है कि without road map, proper, uh, calculations के बिना एक प्रोग्रामर कभी नहीं एक सही इंस्ट्रक्शंस को लिख सकता है और एक अच्छे प्रोग्राम को डेवलप कर सकता है। हाँ, ये पॉसिबल है कि कई बार प्रोग्रामर उस स्टेप्स को नोट डाउन करता है, कई बार प्रोग्रामर उस स्टेप्स को अपने माइंड में वर्बली करता है, but it's totally depend upon the problems. Normally क्या होता है कि एक अच्छे प्रोग्रामर्स की ये एक हैबिट होती है कि any time whenever they have to face the any problem, they are just going to do some writing work, they are going to write some basic steps, they are going to think about the problem, और उसमें से वो बेसिक स्टेप्स को लिखता है।
और वहीं से उसके दिमाग में एक आइडिया जनरेट होता है and then he and she is able to write a proper program in a particular programming language. तो कहता क्या है कि अगर आपका algorithm सही होगा तो your computer will, your computer program will run correctly every time and you will get a proper program. So algorithm is used to in, it's increase the reliability and accuracy and efficiency of obtaining solution. So writing algorithm is the mostly considered as the first steps to the programming. तो इस चीज को हमेशा ध्यान रखना है कि कभी भी आपको अगर कोई प्रोग्राम करना है तो first of all you have to write down an algorithm, ये निहायत जरूरी है। Now there is some characteristics of the algorithm. A good algorithm कहता है कि क्या होना चाहिए, एक अच्छे algorithm के अंदर की क्या क्वालिटी होनी चाहिए। तो the first thing it is precise, मतलब प्रिसीजन। कहने का अर्थ है कि स्टेप्स आर प्रिसाइजली स्टेटेड और डिफाइंड, मतलब जो स्टेप्स आपने लिखा है वो प्रॉपरली स्टेट होना चाहिए, डिफाइंड होना चाहिए। यूनिकनेस मतलब result of its steps are uniquely defined, तो and only depend upon input and the result of the preceding steps. जो, अ, स्टेप्स हैं वो यूनिकली उसके रिजल्ट्स पता होना चाहिए कि इस स्टेप्स के बाद हमें क्या आउटपुट मिलेगा, और हो सकता है कि जो अगला स्टेप्स है वो इस आउटपुट पे डिपेंड हो। तो प्रॉपर डेफिनेशन। फाइनाइटनेस मतलब सेट जो नंबर ऑफ स्टेप्स होना चाहिए वो फिक्स होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपका कह दो कि हमारा तो algorithm इनफाइनाइट टाइम्स तक रोटेट करता रहेगा, सॉरी टू से, ऐसा नहीं होता है। इनपुट, अब प्रॉपर इनपुट वैल्यू की व्यवस्था होनी चाहिए, algorithms के अंदर व्यवस्था होनी चाहिए कि उसको प्रॉपर इनपुट मिले and that algorithm is also giving the proper output. तो देखो ये पांच कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो आपके algorithm के अंदर होने चाहिए, precision, uniqueness, finiteness, input and output. ठीक है, तो इस चीज का ध्यान रखना है जब भी आप एक अच्छा algorithm लिखना चाहते हो। While writing an algorithm, while writing it is required, it is required to clearly identify the following. आपको बहुत सारे इन चीजों का ध्यान रखना है जब भी आप algorithm लिखते हैं कि आपको क्या इनपुट लेना है यूजर से, क्या प्रोसेसिंग करना है उसके ऊपर में, कौन सा कैलकुलेशन करना है उसके ऊपर में उस रिजल्ट को देने के लिए, और उस रिजल्ट को आप किस तरीके से दोगे। कई बार रिजल्ट हम स्क्रीन पे दिखाते हैं, कई बार रिजल्ट हम प्रिंट करके देते हैं, तो this things you have to clearly define. कई बार आप रिजल्ट इनडायरेक्ट तरीके से भी दिखाते हो। ठीक है, तो today is about this much and next day we are going to discuss about some algorithm representing techniques, representations of algorithms के बारे में हम बात करेंगे। यानी कि in the next class we are going to talk about the flow charts. हम फ्लो चार्ट्स के बारे में जानेंगे और सीखेंगे कि कैसे हम फ्लो चार्ट लिख सकते हैं। हम आपको बेसिक फ्लो चार्ट में लिखना भी सिखाऊंगा। तो बने रहिए मेरे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, bye bye, take care.